हलो दोस्तों कैसे आप सब लोगों मैंत करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे और दोस्तों आज एक बहुत ही जबरदस वीडियो में आपका स्वागत है और दोस्तों आज का वीडियो हर एक सब्क्राइबर को देखना ज़रूरी है क्योंकि आज के वीडियो में हम बहुत important बात करने वाले हैं जो कि कोई भी डेलर या सेलर या कोई भी कमपनी आपको नहीं बताएगी यदि दोस्तों आप भी 2014 में यूटियल गामा प्लस 33-50 खरीदने की सोच रहे हैं तो दोस्तों बिल्कुल सही वीडियो पे हो यूटियल गामा प्लस 33-50 है दोस्तों तो कुछ लोगों के साथ कमपनी या डेलर या सेलर ने धोका किया तो उनमें जो भी कमी है वो डेलर या सेलर की है उसमें कस्टमर का कोई भी लेना देना नहीं है क्योंकि यूटियल गामा प्लस 33-50 को सब्क्राइबर ने खरीदा उन्होंने यही सोच के खरीदा कि इसमें लीथियम आईरन फोस्पेट बैटरी का सपोर्ट दिया गया है पर लीथियम आईरन फोस्पेट बैटरी सपोर्ट वाला आता है और एक नॉर्मल आता है जिसमें क्यों लेड़सेड बैटरी सपोर्ट होती है पहले ये एक इंवेटर था है 2023 में जिसमें लीथियम दोनों बैटरी सपोर्ट था बर 2024 में एक और मोडल नहीं निकार दिया तो बहुत सारे जो सेलर है या फिर जो डीलर है वो लीथियम आईरेन फोस्पेट बैटरी का सपोर्ट बता अगर एक नॉर्मल इंवर्टर कस्टमर को बेचा जा रहा है ये सरासर गलत है ये सरासर धोका है मैंने यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देखे जिनमें कस्टमर के साथ धोका किय जा रहा है अगर एक नॉर्मल इंवर्टर को लीथियम आईरेन फोस्पेट बैटरी सपोर्ट वाला इंवर्टर बता कर बेचा जा रहा है तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं बिल्कुल क्लियर कर दूँगा इस वीडियो को देखने के बाद दोनों इंवर्टर में आप पता कर पाओगे और कौन सा इंवर्टर आपको लेना है उसके अकोडिंग आप इंवर्टर को देखकर ही डिफाइन कर पाओगे तो सबी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़़दा ज़़ाल लोगों के शार शेयर करें जिससे किसी भी वीवर या जो हमारा सबक मिले यह हमेशा मेरी कोशिश रहती है तो इसके रिगार्डिंग आप लोगों को जागरुक करने के लिए मैं टाइम टाइम पर ऐसे वीडियो लाता रहता हूं तो आएए देखते हैं दोनों इंवर्टर में क्या डिफरेंस है और समझते हैं डिटेल में तो आएए स्टार् इंवर्टर लीथियम बैटरी सपोर्ट करता है और इस इंवर्टर पर भी लिखा हुआ है पीछे की साइड कि यह इंवर्टर लीथियम बैटरी सपोर्ट करता है तो फिर उस यूट्यूबर ने बोला कि सर मुझे लीथियम बैटरी का सपोर्ट चीए मैंने लीथियम बैट की तो company वाले बोलते हैं कि आप आप में 50000 रुपे प्लस GST दो तो हम आपके inverter में inverter को lithium support बना देंगे तो दोस्तों ये तो बहुत ही गलत चीज़ है फिर उसने वापिस seller को phone के तो seller ने गोला कि मुझे जानकरी नहीं थी भई अगर जो आदमी inverter बेच रहा है उसको जानकरी नह यह हो तो इसके लिए मैं बतायता हूं देखिए यहां पर जो यह नॉर्मल inverter से में calibration लिखा होता यहां पर जो battery टाइप होता है इसमें calibration होता है और यह जो नॉर्मल battery होती है लाइड एसेट बैटरी वही support करता है ट्यूबलर बैटरी मतलब देखिए यहां पर तो इस inverter को आ company ने lithium support लिखा हुआ है बट यह है नहीं देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको देखें दोस्तों यहां पर देखिए यहां पर दिखा हुआ है clearly की देखिए second point देखिए IT mode enable की नीचे lithium battery selected अगर इस switch को आप तीन बार दबाओगे तो lithium battery स्लेक्ट हो जाएगी बड़ दब इन्होंने करके देखा तो कोई भी लीथियम battery सपोर्ट नहीं हो रही थी क्योंकि यह inverter ही नहीं अब दोस्तों दूसरा एंड फोस्पेट बैटरी का सपोर्ट है इसमें तो यह लिखा हुआ और कौन सी lithium battery सपोर्ट करेगा यह भी सारे parameter में आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं तो एंड तक बने रहना है तक आप लोग के साथ कोई भी दोका नहीं हो तो lithium इसमें clearly लिखा हुआ है अगर यहां पर देखिए यहां पर भी गामा प्लस पीस्वी ब्रेकिट में एलाई लीथियम आयन लिखा हुआ यह लीथियम आयन बैटरी है जो कि यूटी एल की है तो इसके सारे इसके लिखने वाले है अगर बैटरी की पैरामेटर देखिए तो 25.6 वोल्त मतलब कि लीथियम आयन फॉसपेट अगर हम सिंगल बैटरी देखिए तो 12.8 वोल्त की होती है अगर दो तो अगर 24 वोल्ट में देखे, दो से मल्टिप्लाई कर तो 12.8 को, तो 25.6 वोल्ट आ जाता है, मतलब कि लीथियम आयरेन फोस्पेड बैटरी ये इंवर्टर सपोर्ट करेगा, यहां पर इन्होंने 100 एज की बैटरी लगा रगा रगा, इसका मेग्जिमम चार्जिंग करेंट डिस्चार्ज करेंट है, चार्जिं करेंट है 45 crews, लो قटब वोल्टेज थे 22.8 वोल्ट और अपर कटफ वोल्टेज थे 28.5 वोल्ट और डिस्चार्जिंग करेंट यह है, दोस्तों, तो दोस्तों, अगर आप कैलिबरेशन वाला इन्वर्टर गलती से आपने खरी लिया है, तो ये सारे parameter आपको set करने होंगे आपके inverter में पर मेरी advice तो यह यह है कि दोस्तों आप जो lithium iron phosphate support वो बैटरी वाला inverter है यह लिजिए देखिए इसकी back plate area हम देखें तो gamma plus PCU 3350 bracket में लिखा है low end और यहाँ पर अगर VOC की बात करें 106 volt इसकी VOC है तो सारे के सारे panel ये support कर लेगा और दोस्तों अगर हम इसके box को देखकर कैसे पहचाने तो ये भी मैं आप लोगों बता जिता हूँ देखिए यहाँ पर clearly आप देख पर हूँगे देखिए मैं बताता हूँ आपको यहाँ पर देखिए tubular and lithium support लिखा हुआ है अगर यहाँ पर अगर इसकी light नहीं जल रही है tubular और lithium की इसका मतलब tubular battery ये support करेगा जैसे इस switch को तीन बार आप continue दबाऊगे तो इसकी light green हो जाएगी और ये lithium battery support करने लगेगा तो ये वाला inverter है जो की lithium battery को support करता है जिसमें यहाँ पर लिखा होता है tubular और lithium जो normal वाला होगा यहाँ पर calibration लिखा होगा तो दोस्तों इस प्रकार आप इस inverter को पेचान सकते हो देखिए और देखिए यहाँ पर जो 244 मोडल आ रहा है उसमें ये logo भी change कर दिया है patented यहाँ पर calibration लिखा हुआ है और जो lithium ion support वाला है lithium और tubular वाला इसमें पुराना symbol ही अभी तो आपको तो mainly यही देखना है कि tubular और lithium लिखा हुआ नहीं है या फिर calibration लिखा हुआ तो इसको देखकर आप easily पेचान सकते हो thank you so much